साथ श्रीकाल नमस्कार अदा मैं तो अड़ा गुरलाल फेर हाजर प्रोग्राम ओपन प्लैटफरम लेके दर्शको मैं तो अड़े रूपर हुना इस जस पंजाबी दे मंचतों ट्यूजडे वेंस डे तर्स्डे शाम्डू नो बजे दर्शको मैं बोत गल्ला ने जड़िया तो अड़ना शांजियां करना चोना हैं पर अपने नाल कर दे रहांगे तो अपने नाल मुएजज मेमान इंडिया तो जुड़ गे ने उना दा तारूफ शायद सारे जने बोत चंगी तरह जान देने पर फेवी में तन दस देना कि सवराज इंडिया पार्टी दे सुप्र गेने इंडिया तो अपपला ना स्वागत करांगे तो उस तो बादा उना ना गलना बतां दा सिलसला जारी करांगे स्वागत जी यादव साब नमस्कार श्रीकाल अदाब जी जी सर्सरिकाल बहुत बादीया भाथ-बाथ-बाथ-बाथ श्वक्रिया तो आदा आतिसτα न हो देख के मैंनो गंगा-नगर दी याद हागे जी सर जो श्वश्क्रिया मैं नहीं आद ढिन बी एक पराने दिनियाद आगे खालसा स्कूल खाल्ज श्री गंगा-न अगर याद बहुत खुशी दी गाला है सर जड़े मुकाम ते तुसी पहुंचे हो शायद उना उस स्कूल या उस कॉलेज दी बदोलत है उना गुरुवां दी बदोलत अड़े फादर साब दी जो सिक्षा है परमातमा उना नू चड़ दी कलाच रखे जिते भी होनते तो अनू भी सर आपको मैं ढात करो या पंजाबी मैं कैसे अपको अच्छा लगता है तुस्य पंजाबी ची गालकरो मैं पंजाबी समझ सकताyn पूलन तो ठोड़ा यशह को कोई गाल नहीं कोई गाल नहीं तानू जिद्दा इंधीश करना हिंधीश पंजाबीच इंगलिश इंगल इन्ली तो यादव सब्सक्राइब आपको अपर जो है सेगमेंट पहले बारा मेंटा सेगमेंट उस्ते वेच अपर दूसरा बारा फिर तीसरा ते पहले सेगमेंट मैं एक दो क्वेस्चन पुछूंगा तो आड़ी सवराज इंडिया पार्टी ते उस दे बारे तुसी एस टैम अप हमारी ते भी होना उस तो बाद एक दू क्वेस्चन मेरे आवदें है तो अडितों ते ओते भी होंगे पर हमने दूसों की सवराज इंडिया पार्टी ऐस टैम जब आप दो हैर चोवी नूम अदे नजर रखके देखिए ते तुसी किते स्टैंड कर रहे हैं आस एक छोटी पार्टी है मैंनी कहनदा बहुत बड़ी पार्टी है कि साड़ी आठ दस सुवें आते प्रेसिंस है की करनाटे का महराष्ट्रा कमिलनाट टे नौर्ट टिया टे उत्तर प्रदेश, हरियाना, पंजाब, राजस्तान ते इस पासे ते प्रेस्ट्वें इलेक्टोरल पॉलिक प्रेसिंस के असी हमने कोई बहुत बड़ी प्रेस्टर साथे नहीं किती है एदे वेच टाइम तके गाँ जह तुछ जानते हो असी आम आदमी पार्टी तो आएसी इंटर जदो आम आदमी पार्टी अपने प्रिंसिपल्स तो विक्टर गई, खट गई, उन्होंने छड़ प्रेस्टे अपने प्रिंसिपल्स ते असी बाहरा आगे, आसी जा कि असी जड़े स्वराज दे प्रिंसिपल्स तो सब्तो बड़ी जे चैलेंज है वाय बिलिए, सादे को रिसोर्स है कर अब आप ऐसा जानते है, इलेक्शन प्रिंसिपल्स तोटल पैसे का धनता हुएं, क्राइम, हर तरह की चीज़, हमने तेह किया है कि जाना रास्ता जाएंगे, अब प्रिंसिपल्स को ठोड़े बिना नहीं, इसलिए हमारी जर्णी स्लो, लेकिन मुझे व्याकिन है कि जब तक हमारे साथ लोग आएं, वो शांदात हो आएं, पूरे देश में बहुत ही, बहुत इमान दाद्ग, वहुत प्रिंसिपल्ड, वहुत कमिटेड़ लोगों का एक ट्र केटर सायार किया है, जो हिंदुस्तान की खुमेत, वो हिंदुस्तान की सियासत, खुम्यादी रूप से बनाने का एक भीयकीन है, जी, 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 यादव सूब, नेक्स्ट क्वेस्टन में इस बात पे है कि नथिंग अगेस्ट नो वन भारतिय जनता पार्टी स्पेशलिय हम याद करें शिरिय अटल वियरी वाइस पाई के वक्त हम लोग भी शायद फैन रहे होंगे अब क्या कारण है कि इतने सारे चाहे हम NRC ले लें, CAA ले लें, Note 1 दी ले लें, GST ले लें और उसके बाद ये तीन क्रिशी कानून ले लें, उसके बाद भी चलो क्रिशी कानून तो इस टर्न वर में आया उससे पहले, पिछले पांच साल के बाद में भी, जो ओवर्वेल्मिंग सपोर्ट भारती जनता पार्टी को में लिए, इतना कुछ होने के बाद, उसके क्या कारण रहे होंगे, आपके इसाब से? गुलाल में दो बाते हैं, पहला तो ये कि हमारे देश में हिन्दुस्तान, अब एलेक्टोरल पॉलिटिक्स का तरी रिलेशनिश्शिप नहीं बचले, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स बिलकुल ये है कि आप कैसे मेनेज़मेंट कर सकते हैं, कैसे पैसाई कठा कर सकते हैं, और image management के front there, image बहुत बड़ी थी थी था, हिंदुस्तान में जिस तरे से पुरे बिद्धिया कि अधिया कर रहा है इस पार्ट, हर सच को दूसरा पता है, ने हम बताईए चाइना के front बेसे, सचाई ये है कि पिछले साल चाइना ने हमारी जिन्टिश सब्जा कर रहा है, सचाई य कि चाइना ने पनी तक उसको चोड़ा है बहुत घुज़ा है कि उसको छोड़ा नहीं है।लेकिन हिंदुस्तान की जलए में calm की दिया है कि हिंदुस्तान की फॉज है चीन को मुं तोड़ जवा कि अब इसमें कोई शक नहीं है कि फॉज की हिम्मत की कुल मुकाफला नहीं लेकिन जो जो डिफेंस एस्टेबलिश्मेंट जो फॉरेंड पॉलिसी एस्टेबलिश्मेंट उसकी तरफ से बहुत बड़ी गलती हुई थी पिछले साथ अब उस कमी को स्ट्रेंथ के रूप में प् मैंनेजमेंट चलो पहली वेव पता नहीं था अब सेकंड वेव का आपको पता नहीं था आपने कोई एक साल में किभारी नीथी दुनिया में और मेरे पास उसके लिए क्वेस्टन है लेकिन बात यादल सर बैसिकली सीधा सा क्वेस्टन पुछूँगा कि इसमें कहीं ऑप कारण रही होगी कि जुभारतिय जनता पार्टी एतने बहुमत के साथ दुबारा आई है मैं दूसरी बात वही कह रहा हूँ पहला यह है कि इनकी मेनेजमेंट और मीडिया मेनेजमेंट और यह सब बहुत शानदार था और दूसरा यह है कि आपोजिशन में है क्या लोग मोदी जी के तरफ देखते हैं मिराश होते हैं फिर पलटके देखते हैं राएल गांणी करेशधिशन के पास ना कोई मैसिंजर है देश के लिए कोई फॉर्ट किंगात कहने को नहीं कोई एक चेहरा नहीं जिसके लोग यकीन कर पते हैं जिसकी बात को लगे हाँ भी जरा ठीक है और अपोजिशन वाले जब सारे कटे होते हैं तो आम जनता को ओर्डर तक लगते हैं को एक बचारा कुछ काम कर रहा है देश के लिए और ये सारे लोग कटे होके उसके लिए जी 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 यादू साब इसका कोई अल्टरनेटिव आपके दिमाग में हो की दोहजार चौबिस को अगेन मैं अपने मत से ये बात कह रहा हूं कि नतिंग अगेनस्ट एनी पार्टी कोई भारती चैन्जिस ना हो तो दइमोक्रेसी में जो है जो हो रहा है आपके सामने हैं अल्टरनेटिव इसका निकल सकता है दोजार चोबीस तक गुरलाल भाई आप कह रहे हैं नाफिंग अगेंस आपका है कहना अगर मैं बिल्कुल इमानदारी से कहना इस वक्त इस देश में डेमोकरिसी की जड़ खो दी जा रहा है इस वक्त हिंदुस्तान के रिपबलिक की एक हटाई जा रहे हैं इस देश को तोड़ा जा रहा है इसलिए हिंदुस्तान को बचाने की लिए आइडिया औरंदिया को बचाने की आज कि सरकार को फटाना डेमोकरिटिक तरी टरीटेश लिए ना रिप्रेस्ट करना बेहत जरूरी है जैसply 1997 में इंदरा गांदी को हटाना जरूरी था इस देश को बचाने के उसी तरह से आज के हालात में इस सरकार को हटाना इस देश को बचाने के लिए जरूरी है सवाल है कि alternative कहां से आएगा alternative सिर्फ विपक्ष को इकठा करते नहीं आएगा क्योंकि उससे जनता को confidence नहीं आएगा जनता को लगता है यह तो जिसे हिंती में कहते है ना भानमती का कुनबा जी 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 कहीं का रोड़ा भानमती ने कुनबा जोड़ा जी तो उससे तो लोगों confidence नहीं आएगा मुझे लगता है इस देश में आज अगर कोई विपक्ष है तो संसद में नहीं सडक पे election में नहीं है आंदोलन में जो CA के खिलाफ दोलन है वो एक कुछ एक community vision तक सीमित रहे गया बोटे तोर पे कुछ इलाकों तक सीमित रहे गया लेकिन उसने इस देश में एक नई किसम की leadership पैदा की और ये जो किसान आंदोलन इस वक्त हो रहा है historic किसान आंदोलन इस ने भी इस देश के एक नई किसम की leadership पैदा की है तो मुझे लगता है कि इन आंदोलनों से देश को नया alternative का एक विकल्प लिए जी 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 यादव सर आपकी मर्जी है वो तो आपकी independent सोच है आपको लगता है कि कहीं ने कहीं reunited with आम आदमी पार्टी आपके लिए कोई विकल्प है आपके दिमाग में अब जी तो सवाल आपको उन से पूछना चाहिए कि क्या वो अपने असूलों पर वापस आने को तयार जिस पार्टी ते अपने असूल छोड़ दिये अब मुझसे कहें कि मी ने असूलों दिगाज पाड़ दो बस पस जाके किसी तरह जबनी पार्टी नहीं हो सकता है असूलों के लिए उस पोड़ उसूलों पे जो पार्टी तो वो और ज्यादा दूर बताईए राज्यसभा की किके ठूट हो जबेंगे अब ये पबलिक बाते हैं तो टाइब इट बाते नहीं बता रहा है जी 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 पनजाब के इलेक्शन में क्या कुछ काम कि अब बाकी चीज़ें आप चीज़ें दिली में रायट माइनॉरिटीज के अग्सपाइट हो जी आम आदमी पार्टी की सरकार दिली में उस वक्त डूलिंग पार्टी है चलो पुलिस उनके हाग पुलिस उनके कंट्रोल नहीं वो हो मिनिस्टिक हैं जी तो वो इंक्वारी क्या देख और उसके बाद ऐसे सेट जो की सीधे सीधे इंदुवाद की पॉलिटिक्स को प्रमोट करना है अब जो पार्ट के साथ भी ना हो सकते वो जा कि अब जब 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 वाईलिंस की सिचुएशन है उस वक्त खड़ी ना हो कि क्यों क्यों टकड़ी लेके वोट इस तरह जब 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 जादा है जड़ा चुप कर लो मुसल्मान गुस्सा हो कि वोट हमें ही देगा लेकिन हिंदु का वोट है यह कैलकुलेशन कर रहे हैं उनके साथ आप बताओ कैसे जायता है वो असूल पर वापस आ जाए अपने को कोई दिकत ने परसनल प्रॉ ची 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 यादव साब क्वेश्चन है हम एक चोटी सी ब्रेक लेंगे एक ये डेड़ मिनिट की और उसके बाद फिर जुड़ते हैं और नेक्स सेग्मेट हमारा किसी और वी शी के बारे में होगा दर्शकों है साथ ना जुड़े होए ने यगेंदर यादव जी तो अड़ा भी कोई क्वेश्चन है सानों तुसी काल कर सागदे हो आपा मिल दे हैं कि छोटी जी ब्रेक तो बाद इदने मने रहे हो जास्ट पंजाबी ते स्वागजी तो अड़ा सारे ना फेर प्रोग्राम ओपन प्लाटफरम जस पंजाबी दर्शकों मैं तो अड़े रूबरू ना ट्यूजड़े वेंस्टे तरस्टे शामने नो वजे पसिफिक टाइम साड़े कैलिफोर्निया स्टूडियो अपने नाला यूग अंदर याद साब स्वागजी तो अड़ा फेर दो आरतों सर मेंनों ना एक दो क्वेस्टिन मेरा पार्टी सवारे हो रहा है फिर अपा फिर दूसरे पासे चल दे हैं सर क्या कारण है कि कोई भी ऐलेक्शन आता है सब बोलते हैं कि इस गवर्मेंट में थोड़ी करप्शन है या गवर्न बहुत चोटी चोटी पार्टीस हैं जैसे यूपी में मुलाइम सिंग जी की हैं हर्याना में अनलो थी चलो हम उसके बारे में बाद में बात कर लेंगे और आप समाजवादी दूसरी बीस पी को ले लीजिए कहीं भी ले लीजिए क्या करने कि वो बड़ा बड़े लेवल और उपर नहीं आ रही इसका क्या करने और दूसरा जो लोग हैं वो एंड दे डे उन दो पड़ी पार्टियों को ही अपनी कमान फिर से सौफ देते हैं इसका क्या करने प्राब्लम लोगों की नहीं है डेमोक्रिसी में कहने के लिए लोग सर्ताज सौवरेन हैं लेकिन सौवरेन वो है कि जो आप धाबे में करें बड़ी भूक लगी गया है का भाई क्या मित कहता है जी इडली है दोसा है सांबर है इडली लेना है कि दोसा ले आप करो बड़े कि इडली लेना है कि डोसा लेना है वोटर की यही हालत है वो जब वोटिंग बूस पर चाहिए उसके सामने मैन्यू पड़ा मैन्यू में दो तीन आइटम दिखाई देते हैं उसके अलावा कोई आइटम उसके प्थाई कोई वोट अपना वेस्ट नहीं करना चाहिए तो आज हमारा जो सिस्टम कहने को कोई इडेक्शन को क्योंटेस्ट कर सकती है हमारी पार्टी को हग हो जी हम नॉमिशन दे सकते हैं लेकिन उसको विजिबल बनाने के दिए इतना पैसा चाहिए ताकि एक अमिल नाडू को ओर्डिनरी कृटर है प्रोटेस्ट करें हमारा कोई कैंड उसके लिए पैसा, पीडिया और मशीन हो तो मनी, मीडिया, मशीन, मतलब इलेक्शन मशीन, एक और्गनाइज़ेशन मशीन, ये तीन चीजे चाहिए जब तक ये तीन नहीं हो तो आपका इलेक्शन में खड़े हुआ, ना खड़े हुआ, बराबर, लोग कहते हैं, हमारे अप चंके पंदे, बड़े इमानदार, बहुत अच्छे लोगे, अगली बार इनको पुझे, अगली बार, क्योंकि कहते हैं जी, तो अभी तो लड़ाई में नहीं, लड़ाई में कैसे आएंगे, जब आप सोचोगी उसके बारे, तो हमारे आज की सिस्टेम एंट्री बेरियर हैं, इंडस्ट्री में बोलते हैं, एंट्री बेरियर, मतलब आपको लड़ाई में दंगल के शामिल होने के लिए इतने बड़े दरवाजे को दाखना हैं, कि वो पॉसिबल नहीं हुआ हैं, मीडिया पुझे, इन तीनों का बेरियर, इसकी वज़े से, रही बात, समाजबा पार्टि ने, इस पी जैसी पार्टियों के, ये छोटी पार्टिया नहीं हैं, इंके पास फैसा भी है, इनके पास सपोर्टी है, इन्हों ने सरकार भी चलाई की, जहां जो दिखकर देए हैं, कि इनकी लीडर्टिप्न की ना तो कोई विजन इस देश के लिए, सिरफ एक क कास की पैडिक्स कर के खोशे हैं, अपनी कास से मुलायब से गया produced भी ऋचाते गादे हैं, इस देश का लीडर्शाइद से पनना है कि यह पीं किशाना ह grape अरफ हुडिये, माया वती जी वे ़िस दलितों की लीडर हैं एक जमाने में बहुत बहुत पुलर थी और बड़ा कमाल का काम प्यात है तो स्क्रीट करता हूँ उसका लेकिन आज उससे ज़्यादा जाने को तैयार है एक और बात कहूं कि इन सब लीडरों की फाइल मोदी जी और सब के अपन है ज़्यादा बोले ना तो फिर CBI और IT औ इडी इस सब के चाफे परेंगे जो पड़ भी रहें तो सब की कहीना थाई अंदर से सेटिंग जी जी यादव साब आपने पूरी जो जो सामराइज किया वो एंड वाली बात में कर दिया एक्स्प्लेइन करता हूँ मैं हमारे दर्श्रकों को बर आपने जैसे एक्स्प्ल वित ओल डू रिस्पेक्ट अन्य हजारे जी इतना बड़ा अंदोलन है कि आज हमारे यहां सैन फ्रांसिस्कों में भी उसके बारे में एक कंफरेंस हो चुकी है लोस एंजलिस में नियॉर्क में तो चली रहा है और हर हफते किसी ने किसी शहर में एक रैली निकाली जाती है मैं यूएस की बात कर रहा हूँ कैनेडा में चल रहा है अस्ट्रेलिया नियूजिलेंड सब जगा चल रहा है सर मेरा क्वेशन आप से यह है कि इतना बड़ा अंदोलन होने के बाद अन्ना हजारे जी की एक बार एक स्टेट्मेंट में ने सुनी थी उसके बाद वो चुप है कितने बज़र्ग से उमीद करना कि वो कितनी बात है इसकी टेक्निकलिटी इस वक्त वो समझ रहे हों कि इसके रहे हैं मेरी तो काफी दिन से बात नहीं है दूसरा किसी एक मुल्ट को सिर्फ एक इनसान पर डिपेंड कर रहा है वो अपने आप में बहुत अच्छी बात ह होते हैं इनसानों की कमजोरियां होती है इस तो कोई जो एक मुद्धे पर मेरा रिप्रेजेंटेटिव बना मेरी आवाज पच्छे तरीके से पहुंचाया वो दूसरे मुद्धे पर बेरी आवाज को पहुंचायेगा जरूरी नहीं तो मैं बहुत जादा उपीद नहीं ल अब मैं पिछले को नहीं देखूंगा वो क्यों बैठा हुवा है वो रेस्ट क्यों करता है वो साइट पे क्यों क्या है इस टाइम जो बैटन लेके दोड़ रहा है मैं उसको देख पस मेरी तो यहीं जी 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 यादर साब आपने बहुत अच्छी बात की लेकिन लोगों क को यहीं छोड़ देते हैं आगे बढ़ते हैं यादर साब क्या कारण है अब मैं इस गौण्मेंट से थोड़ा सा पीछे जाओंगा पिछले एक दशक या दो दशक जादा नहीं से जादा नहीं है अगर हो तो आप बताईएगा जरूर क्या करने कि एक या दो दशक से हमार जो भारत वर्ष है सब लोग बहुत प्यार कर रहे हम लोग 30-30 साल से यहां लेकिन आत्माएं वहाँ हैं हम सिर्फ बाड़ी की वज़े से यहां क्या कारण है कि हमारा भारत वर्ष सोशलिजम से कापिटलिजम की तरफ स्विच हो रहा है क्या कारण है इसका सची बात ही है कि हमारे यहां सोशलिजम को भी था ही ने सोशलिजम का नाम था उसका प्रचार था उसकी बाते कहते था अब कोई कहे कि इंद्रा गांदी का सोशलिजम लाया था जूपी बात होगी ना इंद्रा गांदी को भी स्टाइट आता था बात करने का गरीबी हो बड़े नारे दे तो किसकी गरीबी है गरीब की गरीबी तो जमाने तो फर्व इतना आट यह नहीं गुआ है कि हम सोचलिजम से कैपिलिस्म पहले भी हम कैपिलिस्म पहले देहते हुए थोड़ी से शरम सोचलिजम का पर्दात पर्दा एक भी हटा दिया है अब नंगी बात भी प्र मैं आपको आज का एक पर किसी आपने देखा वेक्सिन के दाम फिक्स किये चाहे आज तक दुनिशिर कि हिंदोस्तान में कम parties प्सेचा है ज़िस्मॉल पॉक्स प्लि और कोई मान के चल और डिका बेंगे सरकार वैक्सिन लगाएगी और फें लगाएगी। अब मेहली बार सरकार खुल के गला है कि जो मेडिसरी उन्हे में प्रोडियूस होगी उस 1.500 रुपऐ में प्रोडियूस होगी जोकि लंगी। तीन डॉलर में मिल रही है एड़ सो दो सो रुपए में मिल रही है वो वैक्सीन उन्हें में चार सो रुपए और अगर प्राइवेट विस्पिटल जा तो 600 रुपए में मिले है यह है नंगा प्रजा पहले भी देखिए पहले अम तब आप और में अपने हो तब टाटा कि टी हां वैं इसके लिए करने क्या पर ज़ाorry फांट पर यह तंग पिपिटल्स्म आ कि उसका मतलब है कि ए कि खुल के सरकार के ले हैं कि हमें फ्री कोई किन्ता नहीं बस उसका वोट मैनेश यह के अलाब ऑस कोई किन्ता नहीं और अब को किर दो किस चंद लोगों के पाय तो पहले भी था आज भी यादव साब आपने एलाबरेशन बहुत अच्छी की ठीक है मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि पहले भी था लेकिन चद्दर किसी और बात की चड़ी हुई थी अब वो चद्दर हटने लगी है और करीब की रूप हट गई है सर मैं आप से सीधी सी एक बात और पूछता हूँ और मैं इसको मैं पंजाबी में पूछूँगा कि जदो हैं उन्हाने कनून बढ़ाई सी जदो हैं शुरू होए होंगे परदानमंतरी आफिस ने पूरी संसद्देवे चलोना ने बैस नहीं कराई अपा उस का लू मान लेने पर कोई आई एस आफि हैं असी करता कोई तो होगा सेना सेर जैने क्या होगा कि यार एपी एमजी मंडी एक्ट खतम हो गया तब पूरा फेडरल टांचा खतम हो जोगा खास करके नोर्थ इंडिया दा जैपा पजावे रहे ना ते थोड़ी पार्ट यू यूपी राजस्तान दी गाल करिए जै आ एशेंशल कमानिटी दी गाल करिये ता किसानी नहीं मजदूरी नहीं हर बंदा जैड़ा कंज्यूमर है जैड़ा कंज्यूम करदा है ओहो इतनी परिशानी चाह जोगा कि रहरा बदाना मैं तो सिद्धी पोचरें गाल कि उन्हां विच्चों कोई भी सेना सेर उठके एनी को लेकिया रहा हाँ थोड़ा या गल्त करें किसे सुद्धा कर लिए जैना की हर पसा सेटर वे अगर इस सरकार में यही होता तो बस इस दिदेश में कितना बेहतर ना हो जाता मैं आपको पूरी बात बता हूं यह कानूनों के बारे में सोच कोई आज की नहीं बात नहीं प लेकिन पहले की सरकारों को डर था क्योंकि जब भी पुलिटिकल उसके सामने आता तो लोग कहते थे या पंगा हो जाएगा खड़ या अभी तो छोड़ दो तो देखे इमानदारी की बात कि कॉंग्रेस सरकार भी यह करना चाए लेकिन उनकी हिमत नहीं भी जी मालू है मु लोग बैठे मैं बिल्कुल कॉंफिडेंटली आपको बात रहा हूं यह कानून तीन लोगों ने उनमें से एक इस देश के अग्रिकल्टर सेक्रेटर मिनिस्टर नहीं था अग्रिकल्टर सेक्रेटर आई-एस ऑफिसर दूसरा प्राइमिनिस्टर आफिस में पिश्राजी ज तीसरे नीती आयोग के रमेश चन जो अग्रिकल्टर एकॉनमिस्ट इनमें एक भी इलेक्टिट रिप्रेजेंटेटिटिव नहीं एक भी बंदा हो जिसको इस देश की देश के किसानों के दुख्टर की शिरता हो रमेश चन जी अच्छे एकॉनमिस्ट है मैं आज भी उनक क्या चीज चल सकते हैं क्या नहीं चलता है इन तीन में से किसे एक को यह समझ के तीनों ने बना रहे मोदी जी के पास किये गए सर जी मौका है पिछले 15 साल कि ये कांटन पुश्ट नहीं हो सके थे अब हनेर गर्दी है चलो चला दो किसी को पता ही तर सर जी किसानों को पता किसानों को मैं सेलीट करता हूँ कि उन्होंने दो महीने केंट सारी बात को पकड़ता है नहीं से भी पहले अलार्म बजा दिया था कि ऐसा कुछ नहीं वाहा है हमें इसके खिलाफ पने रहने की जरूर तो मोदी जी का उन्होंने सोचा है कि पता ही नहीं लगएगा और ये बात सच भी है अमूमन इस देश के किसान आदोलन के खिलाफ कानून बना दो तो बिचारे किसानों को तो ट्रेड़ साल तक जाते हैं उसकी अबारत समझ कानून में लिखा क्या है इस वार किसान आदोलन एक तो जल्दी से पकड़ लिए और उसके पंजाब की किसान जथे बंदियों ने जिस तरह से मोबिलाइज वो इस देश की हिस्टरी का सबसे शांदार केप्टर हो तो बुक्ती जी के बिरोक्रेट्स का कैलकुलेशन पेशारों का गलत हो पाकि इसमें बनाते वक्त ऐसा नहीं है कि इनको पता नहीं था किसे नुक्सान था इनको अच् साब आपने बात की किसान लीडर्शिप की उसमें आप आते हैं योगंदर यादव जी अरकेश टिकैट जी गुर्णाम सिंग चडूनी जी राजवाल साब और जुगंदर सिंग और गुराहां और भी बहुत लीडर्स होंगे दर्शन पाल सीजे मेरी बात भी हुई एक तो साब नाल बने हुई ने योगंदर यादव जी ते अप लेन एक छोटी जी ब्रेक इसे तरह बने रहे हो जास्ट पंजाबी ते स्वागत जी तो अड़ा सारे अंदा फेर में तो अड़ा गुरलाल प्रोग्राम ओपन प्लाटफरम लेके हाजर में ताड़े रूबरू होना टीजडे वेंस टे तरश ते शामनू नौ बजे पसिफिक टाइम साड़े कैलिफोर्निया स्टूडियो तो दोश्रे को साड़ स्वागत जी तो अड़ा फेर बहुत सर में एक दो नाम लेने जड़े बड़े ऑन्रोबल एकिसान यूनियन देवच पो लगया सी माफी चोना आया हननमोला जी ते शिव कुमार कका जी ते उस तो बाद रजिंदर सिंग दीब सिंग वाला बहुत अच्छा लीड कर रहे है तो अड़े सायम नूँ तो अड़ी लीडर्शिप नूँ सलाम है जी और परमात्मा करें तुझ चड़ दी कलाच रहों तो जो आपा सारे चोने है क्योंकि सरकार भी अपनी है देश भी अपना कोई बगानाता है ही नहीं है असी नहीं चौन दो किसे तरह कोई टकराब नूँ उसी राज़ के निखेदी कीती सी गैसे मज तो सारा उनलाइन उपर यूट्यूब ते पर आया सड़े चैनल ते पर उस तो बाद रसी निखेदी कीती सी पार्ती जनता पार्टी दा जड़ा अबोर तो है मेले है उना ना जो भी बत्तमीजी होई असी उदी किसान अंदोलन होन जड़ा होन कणकांदी जड़ी कटाईवी होगी है लोग वापस दुबाड़ा जुड़ने शुरू हो गए ने यादव साब अगली मीटिंग कदोक तक पासिबल है तो अड़े दिमाग दे सामना सरकार मीटिंग का फैस्ता तो फिर सरकार करेगी वो तो उनको तो इलेक्शन के लाग और किसी से मतलब नहीं जी किसानों के कंकों का कटाई कटाई पंजाब में अभी खतम हुआ हरिया तो कटाई के लिए किसान प्रेफ पेजिए उसके बाद हमाई अपने मौचों पर आपको खबर आई होगी एकली मौचे पेसिंग कुचे पे तस्वीर भी होगी बाकी मौचों पर अब देजरे आने शुरू हो गए तो हमने अपने मौचों को तुबारा मजबूत करते हैं इस बीच में आगया को अब करोना तो यह होना ज़िया था कि सरकार जाता साथधार नहीं लेकिन हमने आपकों पर पढ़ी पता नहीं आप तक कहुंचिया ने हिंदें दिंदुस्तान की कि सरकार ऑपरेशन क्ली करने को चैना ऑपरेशन क्लीन का मतलब सफाय से नहीं है सफाया वाला प्रोग्राम कि जैसे पिछले साल ntca protester को रातो रात खतम होगी शाहीं बाग खतम परो करो ना क्रो ना करो आगया चलो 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 चल करोना आ गया खूब जरा लोगों को प्रादू आदे किसान अप्राद के ले जाएंगे बाकी पर फिर पेरामिलिट की कोर्स आओ और आपरेशन की वो सारों का तंबूर आदो खतम कर दो जब हमें पाद लगा तो हमने का ये तो हम नहीं हमने हम करोना से भी लड़े के और सरक कार से भी लड़े के दोनों का तो इस वक्त हम लोग फ्रंट पे काम करते हैं पहला तो ये कि अपने अपने जितने भी मोर्चे हैं जिपी के उन मोर्चों को मजबूत ताकि कोई सकत है दूसरा कोरोना के खिलाफ ले वैक्सिनेशन के कैम्प हमने जहां जाएं पत्रपाद जो करवाना चाहिए वैक्सिनेशन दे सकते हम जितने भी प्रिकॉशन हो सकते हैं सब किसानों को समझा जें प्रिकॉशन और वैसे मैं आपको बताओं हमारे जो मोर्चे हैं ये किसे पिंट से अलग नहीं तो ऐसी कहा जा रहा है कि अगर हमारे टिक्री बॉडर पे और है एक ट्रेक्टर डौ एक ट्रॉली पेनेशा भॉडर भो पैसे हैं जैसे घर के अंदर तींसर इंडर के अंदर हैं और यादक साम लम को सामने यह बता दूब्स और आपके माधम से कि की कोई बस्ती तो डॉक्टर नहीं होगा कोई बस्ती होगी जिस जिसमें थोड़ी गं का भी पूरा ध्यान रखा जा रहा है है जेनिक और दूसरा जो डॉक्टर्स की अवेलिबिलिटी पूरे बोर्डर पे जहां पी धरने लगें वाप पर अवेलिबिल्टी है और उसका फाइदा जो गाउं वाले नियर वाले वो गाउं वाले वो उठा रहे हैं आप सुलूटल है जी अपको यह यह बताना चाहतु जातुछ हमारे हर जगेंपे Medical Camp और आप तो कैलिफोर्निया वाले हैं तो आपको बता तूम वाले पर टिक्री बॉडर पे तो प्रिंट कैलिफोर्निया है जी सिर्डूए स्वाहि मान सिंग जी जी महाले हमारे medical camp है और आपने सही बताया पडोस के भी जो गाहों है वहां के लोग भी हमारे पास आ रहे और हमने अब तो बिल्कुल open declaration कि पडोस के गाहों को चाहे लंगर पहुंचाना हो तो हम पहुंचाएंगे उनको medical help पहुंचानी हो तो हम पहुंचाएंगे vaccination के camp जहां लगाएंगे वो भी आना चाहें तो बुग जा सकते हैं तो corona को हम से लिए उसके लिए precaution है और मैं समझता हूं किसी normal village तो ज्यादा medical facilities हमरे यहां पे हैं उससे बेहतर medical precaution हम यहां पे ले रहे और दिल्ली की जो nearby बस्ती हैं उन बस्ती से तो कम congested हम हैं आप जानते हैं जिन फे कितना congested तरीके से लोग रहते हैं तो इसलिए उससे बेहतर हालात के अंतर बाकी किसानों को नहीं होगा है कोई गारंटी नहीं है कि हम अपनी तरफ से प्रिकॉस्टन ले थे जैसे काउं में अगर रहे तब भस्ती में है वहां भी हो सकता है इस वक्ति दिल्ली की जिस कॉपनी से बोल रहा हूं उस कॉलोनी में सौ माकान है इसकम बीस घरों के अंदर इस तो कोई सिंगो बाट के कोई से नहीं हो सकता की करीब इस से मुक्त में हो कि जैसे यहां प्रिकॉस्टन ले रहे हैं वहां भी प्रिकॉस्टन ले रहे हैं जैसे यहां इलाज कर रहे हैं जैसे मैंने कहा सरकार से भी लड़ें कोरोना से भी लड़ें जी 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 याद जिलाश श्री गंगा नगर हनुमानगर ले लिजीएं वक्त आयेगा कि पानी की कमी जब मैं चोटा था तब पानी था अब उसके बाद हम देखें मेरको आठाइस साल यहाँ होगे उसके बाद देख रहे हैं पानी की कमी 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 आ रही है और आप चले जाएए दौाबा बेल्ट जालंदर जो सतलुच बीच में से गुजरता है माजा में जाँ वहाँ पर भी जो धर्ती का पानी वो नीचे जा रहा है आने वाले वक्त में आने वाले वक्त में यादव साब क्या क्राप डिवर्सिफिकेशन के लिए माइंड सेट लोगों का है अभी के नहीं माइंड सेट नहीं है बनाना पड़ेगा आपने गंगानगर की बात की मैं आपको इसमें और जोड़ दूँ मेरा अपना मेरा जो पुष्टैनी विलेज है वो हर्याना के रेवाडी रेवाडी जी उनसुखा इलाका है एक तम टोटल सुखा इलाका है जी मैं गया हूँ जी अब आप ये बताई उस इलाके में मैंने पता किया पिछले पिछले वहां पे इसले साथ वहां पे उन्हों नहीं के अपना धान जिरी बोनी शुरू करें जनका टूबल से कितना निगाता है। सचाई यह हरियाना, पजजाब, गंगानगर, सब किसानों को इस अड़वी सचाई का साम पढ़ेगा। कि हम अपने हिस्से का पानी तो पी चुके हैं। अपने आने वाली चार पुष्टों के हिस्से का पानी भी पी चुके हैं। अब पकी छटी-सात्मी का हम पीना चाहते हैं.. यह तो नहीं हो सबगा। क्रॉप डाइवर सिपिकेशन करना पड़े गा लेकिन क्रॉप डाइवर सिपिकेशन का सारा जिम्मेबारी किसान के कंदों पे नहीं इंद आरियाना-Panjab के-टिसान को यह राइस पादा करने price and wheat, paddy and wheat, उसी दो पैसा है, कनकते चोड़ा, इस दो में आप price की घारंटी है, और तीसरा गंने में price की जारंटी है, तो किसान को इन तिनों से कोई शौक नहीं है, उसको मजबूरी है कि मेरको price दो पैसा मेरको इसी मेरको इसी मेरको गारंच कल को आप चणे में देना पीट नहीं था लेकिन चने में उसके वजए से मजबूरी में उसने गहूं पैदा करना है अगर आप पाइपस लोग जैसे मक्का की पंजाब में इतनी अच्छी हूँ जी हमारी के सुन्दर गीत है उसके उपर हमारी कल्चर उसके उपर लेकिन पिसले साल क्या हो सब्सक्राइब इस स्ची मर्कशिकेशन जरूरी किशियू इस सरकार को साथ ना पढ़ेगा सरकार यह कि में उतनी बचातों कि तेरे को कनक में हो जी तेरे को तोने में वो जरू जी यादव साब बहुत कोश्चन है हमें एक छोटे से ब्रेक के लिए लास्ट ब्रेक है रुखना पड़ रहा है उसके बाद में दूसरे कोश्चन हमेरे साथ एक एक दो कालर भी जुड़ अपन प्लाटफारम जस पंजाबी ते दश को अपने ना बुड़े हो ने मानियों गेंदर यादव जी ना स्वागत कर दें यादव साब स्वागत जी तो अड़ा फेर बहुत बहुत ते अपने ना ना एक बहुत सारे कालर ने ड़ाट साब बने हो ना देख चोटी काल ल स्वाल मेरे बने हैं को सब्सक्राइब जवाब जवाब जेदे ना एक तैना ने जाओं क्या भई उनी सो पजटर देवे चंदरा गांदी नू लोना ही पहना सी क्योंके वो कंट्री दो आस्ते को तरनाल सी ओह जी सिच्वेशन ता होने बने हैं हो ते टाप ते अगरी अंदोलन वी है कि कारण है आज देज कोई जैपर काश नरेन है नहीं कि अपोजीशन कोई दाम ने ऐस टाइम बीजेपी दे अपोजीशन ता वोटां दी पूरी है बेशा कहना को मनी मिशीन ते मीडिया नहीं है पर ज़ाँ वोटर है जिनने वोट पाउना है ओ ता आज द कोई सोच बचार करना चाहिए है हुंता है टाइम नहीं है मनी मीडिया कठा करन दा एक ता मेरा है सवाल है जवाब देन तो मैं मुड़के पोशी दाने नहीं वागे लिए याज़साब समझ आगा है पंजाबी अच्छी तरह समझ आदी है आप बिलकुल सही कह रहे हो पहल है पंजाब में बन गए हरियाना में बन गए अभी यूपी में बन गए है मध्य प्रदेश में नहीं शायद उसके लिए प्षाप करने की जख़े बहुत काम करने की जख़े बाज़बा साब सरकार के मीडिया का जितना असर जनता पर और जितना हिंदु मुसल्मान का जहर इन्होंने इस देश में डाल रखता अभी तक वो जहर निकल नहीं है उस जहर को निकलने के लिए और पहनत करनी पूरती आपने कहा कि कोई जैपरकाश नहीं है जैपरकाश बनाना पूरता है आदात भी बनाते हैं लेकिन हमें भी बनाना पड़ता है इस देश को बिल्कुल अपने सही हा इन्हीं आंदोलोनों से बो सकता है एक जैपरकाश नहीं है दस छोटे छोटे जैपरकाश बनाते जो मिलके इस देश को एक पेश ख़ता है जी फार सबस्ता है अगरे अगरे बशलना वह एस प्राटी गोशी को पिसक्षिए एन्हान ने इलेक्शनमें लड़ चलो सक्सेस नहीं मिली तो मुड़के इना ने आप आजमी चट दिती काया कि अपने प्रिंसिपल्स तो उतर गी है क्योंकर केजरी वाल थे हो दूंबाद सिक्सेसिवली तेन वारी जित गया अगरे सारे जाने कटे रहीं दे ते कोई आल्टर्नेटिव बना सकते सी एक स्वाला जी जी आ यादव जी आपको समझ आगे अच्छी तरहां जी बिल्कुस बाजबास साब मैं आपको याद देना हमने आम आदमी पार्टी को छोड़ा नहीं था आम आदमी पार्टी के एकस्पेल किया है क्यों एकस्पेल किया हमने सिर्फ एक जित हमने कहा था कि हम सच बोलेंगे पार्टी के अंदर पार्टी के रूस के किसाब से पार्टी के कॉंस्टिटूशन के किसाब से हम अंदर सवाल पूछे थे जी चन्दा जहां से आ रहा है एक कंसा सोर्स जरा बड़ा है हमने सवाल पूछे थे कि जिस बंदे के खिलाफ हमने खुद F.I.R. करवाया था उसको हमने टिकेट क्यों दिया हमने सवाल पूछे थे कि हमारा केंडिडेट ने पिछले कुछ सालों में 700 करोड पूचे थे, पर हमें कहा गया था, कि या तो सवाल पूचने बंद कर दो, नहीं तो बाहर निकाल, आपको लिटरली ये बोला गया था, हमें बिलकुल एक दम क्लियरली मुझे मैसेज दिया गया था, कि या तो पूच कर लोगे तो राज्यसवा की टिकेट पूचे ये बेरे को आफर था, प्रशांद भूचन को आफर था, आनन्द कुमार की को कहा गया था, जी जा को हमने कहा ये नहीं करेंगे, अगर मुझे बंद करके पैठता है, फिर तो राउल गांदी के दरबार पैठता है, फिर तो म सक्सेस जो असूलों अक्तम करें, वो सक्सेस मुझे नहीं. यादव जी कीमन वे दसद हैं, पैस टाइम, कोई होर स्टेट कंट्री दिली ना लों बैटर एडमिनिस्टर की ती जारी होई, थैंक्यू जी बासे ही है, थैंक्यू बाइज़ साब, बहुत और तानवा तो जी कॉल की थी, प्राइमिनिस्टर को जो करना है, अभी बड़ा सिंपल है जी, दो चीज़ें करते हैं, एक तो ये तीनों कानूनों को एक जड़के से खादम कर दे, उनके लिए एक कलम का कमेश से फालतू नहीं, और दूसरा, एमस्पी पे बस उतना कर दे जितना उन्होंने खुद दोहजार ग्यारा में बोला ता गुजरात में, जी, य जाएं कि हमें कोई से चक्टर दे, रही बात की दिली से बहतर एड्मिनिस्टर्ड स्टेट, मैं इसमें बहुत भहस में नहीं जाता चाहता है, एक तो इसलिए कि दिली सरकार को पूरे हक नहीं, कई चीज़ों पर बोलूँगा, तो दिली सरकार कहें कि हमारे को इसका हक नह बाकी मैं आपको बताओं सर, कि देश के कई राज्ये हैं, आपके खास सरकार की बात भी, केरला का मैं आपका, केरला में जब लेफ्ट प्रंट होता है तब भी, और जब कॉंग्रेस का फ्रंट होता है तब भी, हर चीज़ में तरी से बहतर एड्मिनिस्टर्ड रहता है, प जो नर्थ इंडिया के हर स्टेट से बेटर एडिस्टर्ड porter as for governance, easier as per as certain governance procedures are concerned, governance आप तो यूएस में रहते हैं, आपको महसूस होता होगा कि यार हर चीज़ यहां पर काइड़े से होती है, आपर यहां काईजे से क्यों नहींड़े होती है वैसा कुछ है, South India में हर चीज न यादव साब आपने को मेंट एक दो रहेगे जादा नहीं हैं मेरा क्वेश्चन हैगा जंदे यंदे आप बढ़िया से बताईएगा कि मेरे पास क्वेश्चन बहुत थे अशेंशल कमानिटी पर क्वेश्चन था उसके बाद जो करोना महामारी बीच में फैली है उसमें जो रहा उसके बाद जो पांच राज्चन में इलक्षन उसके बाद आने वाले दो हजार बाईस और मेरे पास क्वेश्चन आपके लिए नवजोत सिंग सिद्दू के लिए भी था लेकिन वह हम किसी दिन फिर साइशन लगाएंगे आपकी इसाज़त होगी लास्ट जाब से शुरू करें तो बहुत महीने होगे अब पांच महा महीना तो यहां चल रहा है साड़े तीन सो के करीब जो है किसान हमें यहां से दुनिया छोड़के चले गएं बगवान उनकी आत्मा को शान्ती दें अगर आप गवर्मेंट से बात करते हैं और क्या आप उनसे सरकार आएगी वो देख लेगी क्या करना है क्या आप ये आप्शन लेके साथ में चलेंगे अगर ये बात किसी तरफ लगानी हो दो अइतना तो कम सक्रम सरकार को खैर करना जा ये था हमारे कहने से नहीं मैं उन्मा किह रहा कि हमसको एक्सेप करना ही सब्चार के पास 3 सान बचे हम वो सब्सक्राइब कि अवर सेरियस पहुँ कह साल कई और संसार को पुरों कि और स्योम यह ले को सरकार से आएंगे तो तमाम तरह की बाद है और मैं किसानों की तरफ से आपके यकीन दिलाने चाहते हैं कि हम रीजनेबल की करते हैं हम जिन्द नहीं करते हैं हम पे फत्य करके वापिस जाते हैं दिल्ली बैठने का हमें कोई शौक नहीं है जी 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 अंदोलन को खीचने क जबर्दस्ती इसमें से कुछ पॉलिटिक्स निकालने का कुछ शौक थी हम के फतह करके प्राइमिनिस्टर को पी आयानू बोलके वापिस जाने जाने लेकिन वो बाचित शूर तो करें मांदारी से तो बात करें अपना अंतार को छोड़ें आज तारीक में कि आपको चिंता ह तो बजाए ये कहने कि कि आप प्राइमिनिस्टर इतना नहीं कर सकते हैं जब देश में करोना है बहां मानिये तो इहां कड़े हो बड़े परेशान है जब इन तीन काशनों को मैंने छोड़ जो तुम भी लोग की छोड़ें तो बाचीत शूरू हो सकती है मैं समझता हूं बड़ा संकर्ट इस बड़े दिल का बड़े दिल को रखने की जिम्मेवारी प्राइमिनिस्टर बिंग स्टेटिसमेंट जी यादव साब वक्त इजाजत नहीं दे रहा बहुत डवली ट्यू के मद्यम से मेरे के पास क्वेशन लेकिन वक्त इजाजत नहीं दे रहा आज आ बहुत बहुत मेरवानी थैंक यू जी सब सारे आनों बहुत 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 दर्शक्राइशन यूगेंदर यादव जी बहुत सोना उन्हाने सारा क्लारिफिकेशन कीता अपना फेर किस दन टाइम लवांगे आज समय इजाजत नहीं दे रहा तुस्या अपना सारे बहुत ख्या रखना मेरे वलनों प्यार परी सश्ची काल नमस्कार अदाब तेश शबक है